अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my YouTube channel. कैसे हैं आप लोग? ठीक हैं? उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, बहुत खुश होंगे। आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही इजी recipe जो कि आप लोगों ने पहले नहीं बनाई होगी। मैंगो का सीज़न है, आपको पता है कि मैंगो का सीज़न भागा जा रहा था, तो मैंने सोचा कि भागम भाग आप लोगों को एक मैंगो की ice cream बनाना सिखा दूँ। तो आज हम बनाएंगे mango ice cream जो कि बहुत ही मज़ेदार है, बहुत टेस्टी बनती है और बहुत ही इजी recipe है। तो टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, जल्दी से अपनी recipe स्टार्ट करते हैं। मेरे चैनल पे नए आने वाले जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में दिए गए बेल आइकन को ऑल पे सेट कर दें ताकि आपको मिलता रहे नोटिफिकेशन मेरी हर नई आने वाली वीडियो का। तो टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, जल्दी से बढ़ते हैं अपनी आज की recipe की तरफ।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो चलें जी recipe स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने मैंगो लिए हैं, इनको मैंने धो के अच्छे से साफ़ करके रखा हुआ है। बहुत ही फ्रेश फ्रेश से मैंगो हैं। अब हम इसको पील कर लेते हैं। इसके लिए हमें चाहिए चार मैंगो। चार मैंगो के साथ हमारी ice cream बहुत अच्छी बनेगी। अगर तीन मैंगो का हम वेट करेंगे तो ये बनेगा 500 ग्राम, यानी कि आधा किलो मैंगो पल्प हमें चाहिए। ठीक है, तो इसके लिए हम मैंगो को जल्दी से पील कर लेते हैं। इतने फ्रेश फ्रेश से मैंगो थे ये, बिल्कुल भी नरम और वो ख़राब से वाले, मुझे वो ख़राब और नरम मैंगो अच्छे नहीं लगते। मतलब मैं ice cream भी बनाऊं तो मैं नहीं चाहती कि इस तरह की चीज़ की बनाई जाए। मैं चाहती हूँ कि बहुत ही अच्छे से और फ्रेश चीज़ हो। अगर आप घर में भी बनाएं तो गले हुए मैंगो के बनाएंगे तो मज़ा नहीं आएगा वो वाला ice cream का। तो चलें जी, अब मैं चार मैंगो मैंने ले लिए हैं, इनको मैंने पील कर लिया है। पील करने के बाद अब हम इसके छोटे छोटे से क्यूब्स काट लेते हैं। क्यूब्स काटने के बाद हम इसको ब्लेंड करेंगे। तीन मैंगो जो हैं उसकी हम प्यूरी बना लेंगे और एक मैंगो जो है उसके हम चंक्स काट लेंगे जो कि हम ऐसे ही उस ice cream के अंदर डालेंगे। ठीक है, तो जी गर्मियाँ जा रही थी, बिल्कुल गर्मियों का सीज़न भी आउट होने वाला और मैंगो का सीज़न भी आउट होने वाला। तो मैंगो किसको नहीं पसंद, हर किसी को पसंद होते हैं। मैंगो तो इतना मतलब फेवरेट फ्रूट है ना सबका कि हर घर में ये बहुत खाया जाता है। तो इसके लिए मैंने जो चीज़ें ली हैं, मैंगो लिए हैं 500 ग्राम, उसके बाद मैंने क्रीम ली है 400 ग्राम, ये व्हिपिंग क्रीम है, कंडेंस मिल्क लिया है 200 ग्राम, और उसके बाद मैंने एक मैंगो के चंक्स लिए हैं। तो चलें जी अब इसको स्टार्ट करते हैं। ये थी सारी मेजरमेंट की हमारी चीज़ें, मेजरमेंट आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी। और चलें अब इसको स्टार्ट कर लेते हैं।
सबसे पहले जी मैंने एक चॉपर ले लिया है। चॉपर के अंदर मैंने ये क्यूब्स कटे हुए मैंगो डाल लेने हैं और इसको मैंने अच्छे से ब्लेंड कर लेना है। आप मैशर भी ले सकते हैं, मैशर के साथ भी कर सकते हैं, लेकिन उसके साथ भी इतने नीट नहीं होते। अगर आपके पास ब्लेंडर जग है तो आप ब्लेंडर जग में भी इसको ब्लेंड कर सकते हो। तो मैंने इसको चॉपर में कर लिया है, अच्छे से ब्लेंड हो चुका है। इसकी प्यूरी जो है वो हम बाउल के अंदर निकाल लेते हैं और इसको फ्रिज में रख देते हैं ठंडा होने के लिए। तो ये ice cream एक ऐसी recipe है जिसको कि हम लोग एक दिन पहले बना के रख लें, दो दिन पहले बना के रख लें, चाहे वन वीक पहले बना के रख लें। आपके मेहमान जब भी आएँ आप फ्रेश मैंगो के चंक्स काटें और ice cream के ऊपर डाल के सर्व करें। अब हम क्रीम को विप कर लेते हैं। विपिंग क्रीम जो है वो मैंने विपी विप की ली है, आप कोई से ब्रांड की ले सकते हैं जो आपको अच्छी लगे और जो आपको अवेलेबल हो, लेकिन कोशिश कीजिएगा कि विपिंग क्रीम जो है वो अच्छी वाली हो। अच्छी वाली क्रीम यूज़ करेंगे तो हमारी ice cream अच्छी बनेगी। तो अब मैंने क्रीम को विप कर लिया। जब ये बहुत ज़्यादा फ्लफ़ी हो जाए और डबल ट्रिपल हो जाए तो फिर इसके अंदर हम बाकी की चीज़ें जो है ना वो डाल देंगे। अब मैंने इसके अंदर कंडेंस मिल्क डाल दिया है, मैंने 200 ग्राम लिया है। आप अकॉर्डिंग टू मीठा कितना आप पसंद करते हैं उतना आप ले सकते हैं। आप चीनी भी डाल सकते हैं, इसमें कंडेंस मिल्क ना डालें। तो मैंने इसके अंदर कंडेंस मिल्क डाला है, प्यूरी भी ऐड कर दी और अब इसके अंदर डाल दिया मैंने येलो कलर, ताकि थोड़ा सा आ, मतलब आर्टिफिशियल कलर भी की भी लुक नहीं आए और मैंगो की लुक भी आए। ठीक है, कलर थोड़ा सा कम लग रहा है, थोड़ा सा और डाल लेते हैं। तो समझ लें कि मैंने हाफ़ टी स्पून जो है ना वो इसमें कलर डाला था। अब मैंने एक डिस्पोजेबल बॉक्स ले लिया है। बॉक्स हम वो वाला लेंगे जिसका ऊपर से एयर टाइट जो ढकना जो है ना वो बंद हो। ठीक है, अब हमने सारी ice cream इसके अंदर डाल लेनी है, इस बाउल के अंदर डाल लेंगे और इसको हमने फ्रीज़ कर लेना है, फ्रीज़र के अंदर रख देना है ओवरनाइट के लिए। मैंने इसको ओवरनाइट के लिए रखा है। ओवरनाइट के बाद आपको कट करके दिखाऊंगी। आप इसको कम से कम भी छः से आठ घंटे फ्रीज़ करेंगे तो फिर आपकी ice cream अच्छी बनेगी। अब ये जो मैंगो के चंक्स हैं ये ऊपर डाल देते हैं और डाल के इसको हम हल्के से दबा देंगे ताकि ये थोड़ा सा नीचे चले जाएं। अदरवाइज़ ऊपर भी रहेंगे तो कोई मसला नहीं है। तो मैं थोड़ा सा इसको दबा दूँगी ताकि ये थोड़े से नीचे हो जाएं। अब ice cream हमारी रेडी हो चुकी है। अब हम लेंगे प्लास्टिक रैप, आप कोई भी प्लास्टिक का शॉपर भी ले सकते हैं और इसको काट के इसके ऊपर लगा दें ताकि ये अच्छे से जब फ्रीज़ हो तो इसके ऊपर बर्फ़ के क्रिस्टल नहीं बने। वैसे अगर हम ढकना देंगे ना तो बर्फ़ के क्रिस्टल बन जाएंगे वो उसके साथ, और फिर ice cream के ऊपर गिरेंगे तो ice cream की क्वालिटी हमारी ख़राब हो जाएगी। तो अब मैंने प्लास्टिक रैप कर दिया इसको। इसको अब हमने ढकने से बंद करके अच्छे से और फ्रीज़र में रख देना है।
तो ये देखिए माशाल्लाह से ice cream इतनी सॉफ्ट नहीं है, अच्छी है और ये काटने में भी अच्छी होगी। अब इसको मैंने ओवरनाइट के बाद इसको निकाल लिया है और अब हम इसको सर्व करते हैं। सर्व करने के लिए मैंने एक बाउल ले लिया है और उसके बाद मैंने ice cream स्कूप जिसके साथ हम स्कूप निकालते हैं वो ले लिया है। अब ये प्लास्टिक रैप निकालेंगे तो इसके अंदर बिल्कुल भी पानी के क्रिस्टल्स नहीं बने होंगे। तो स्कूप की मदद से हम इसको करते हैं जी कट, और आप स्पून के साथ भी निकाल सकते हैं और इसके साथ भी निकाल सकते हैं, जो चीज़ आपके पास अवेलेबल हो। आप छुरी से भी इसको काट सकते हैं। ice cream तो निकालनी है ना। तो ये देखें जी माशाल्लाह से रेडी हो चुकी है। कैरमल सॉस डाल देंगे ऊपर, आपकी मर्ज़ी, आप कुछ भी डाल सकते हैं, चॉकलेट भी डाल सकते हैं, वनीला भी डाल सकते हैं, कुछ भी डाल। तो मैंने इस पर कैरमल सॉस डाल दिया। तो बहुत ही मज़ेदार टेस्टी ice cream हमारी रेडी हो चुकी है। अब मैं आपको इसे टेस्ट करके बताती हूँ। गर्मियों के सीज़न में mango ice cream ज़रूर बनानी चाहिए, बल्कि बना के फ्रिज में रखनी चाहिए।
उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी आज की mango ice cream की recipe अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरी आज की recipe अच्छी लगे तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कीजिएगा। Thank you so much for watching. मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।